हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए यूपी बोर्ड का 2023 का नागरिक शास्त्र का पेपर लेकर के आई हूँ और इस पेपर के सेट की जो संख्या है वो है 323 AU। और देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या है, 10 तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए हैं जिनके आंसर मैं आपको बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। और इसके बाद हम अति लघु भी सॉल्व करेंगे और पूरा पेपर मैं आपको दिखाऊंगी। और जो बच्चे अब इंटर क्लास में आए हैं उनके लिए ये पेपर काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस है पेपर, उनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं इसी के साथ। देखिए इसमें क्या है, आपके सामने जो पेपर दिया हुआ है इसमें देखिए बहुविकल्पीय दिए हुए हैं। पहला बहुविकल्पीय है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान निम्नलिखित देशों में से कौन सा धुरी राष्ट्रों का सदस्य था? तो जर्मनी, जापान, इटली, ये सभी जो थे सदस्य थे धुरी राष्ट्रों के, तो इसलिए इसका जो आंसर आएगा वो आएगा उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला? तो ये आपको पता होगा, यह 1914 से 1918 तक चला था, तो इसका आंसर दूसरे का ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आ, तीसरा क्वेश्चन है ये, निम्नलिखित में से कौन गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक थे? तो इसके संस्थापक Pandit Jawaharlal Nehru, Joseph Broz Tito, Gamal Abdul Nasser, ये तीनों ही थे, तो इसलिए इसका आंसर होगा उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व राजनीति में द्विध्रुवीयता के अंत का क्या कारण था? तो इसके जो अंत का कारण थे ये तीनों ही कारण रहे हैं इसके, सोवियत संघ का विघटन, शीत युद्ध का अंत, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की भूमिका। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने, यूरोपीय आर्थिक समुदाय, यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का गठन कब किया गया था? तो इसका जो गठन था यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, तो इसका आंसर आएगा बी नंबर उन्नीस सौ सत्तावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन से नेता सीमांत गांधी के नाम से प्रसिद्ध हुए हैं? तो इस ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, ये अधिकतर कंपटीशन में भी पूछा जाता है, तो आपको पता होगा इसका आंसर है खान अब्दुल गफ्फार खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर का, रजवाड़ों के शासकों ने भारतीय संघ में विलय के लिए जिस सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए उसे क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स उसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन कहा जाता है, तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया? तो इसका गठन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किसने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए का गठन किया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने इसका गठन किया था, तो इसका आंसर आएगा सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए दस ही इसमें ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, तो दस जो एमसीक्यू हैं हम इन्हीं के आंसर आपको बता रहे हैं। सूचना का अधिकार आंदोलन किस वर्ष से वर्ष शुरू हुआ? तो सूचना का अधिकार आंदोलन जो शुरू हुआ था वह 1990 में शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब, ये है अति लघु। तो देखिए ये है S E A T O यानी सीटो और सी ई एन टी ओ का पूर्ण रूप लिखिए, यानी इनकी हमें क्या है फुल फॉर्म बतानी है। तो S E A T O SEATO जो है इसकी फुल फॉर्म होगी दक्षिण पूर्व एशिया संधि संगठन। क्या होगी? दक्षिण पूर्व एशिया संधि संगठन। और सी ई एन टी ओ इसकी फुल फॉर्म होगी केंद्रीय संधि संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूरो क्या है? तो यूरो जो है ये एक यूरोपियन करेंसी है यानी मुद्रा है, और यह कब से परिचालन में आई? तो यूरो जो परिचालन में आई ये आई थी एक जनवरी 1999 को। यह यूरोपियन देशों की आधिकारिक मुद्रा हो गई। तो यह कब से परिचालन में आई थी? एक जनवरी 1999। आसियान क्षेत्रीय मंच की स्थापना क्यों की गई? तो देखिए जो आसियान क्षेत्रीय मंच की जो स्थापना की गई थी वो सुरक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से की गई थी, और इसमें लगभग तेईस सदस्य देश थे, जिसमें अमेरिका, रूस, जापान, चीन आदि देश थे। और चौदहवा क्वेश्चन है आपका, विश्व के पहले बांध विरोधी आंदोलन की शुरुआत कब और कहाँ हुई थी? तो विश्व के पहले बांध विरोधी आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी वह 1920 के दशक में पुणे शहर के पास मुलशी बांध के खिलाफ हुई थी। कहाँ पर हुई थी? पुणे के पास मुलशी बांध के खिलाफ हुई थी। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, भारत में मूलवासियों की जनसंख्या का कुल जनसंख्या में कितना प्रतिशत है? तो मूलवासियों की जनसंख्या का जो प्रतिशत है कुल जनसंख्या में वो है आठ दशमलव दो। और इन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स मूलवासियों को आदिवासी के नाम से जाना जाता है। यही जो है भारत के मूल निवासी कहे जाते हैं द्रविड़ और आर्यन के आने से पहले के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की? तो महात्मा गांधी की जो हत्या हुई थी वो 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 51 में वर्णित राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में से किन्हीं दो का उल्लेख कीजिए। तो मैं दो ही नीति निर्देशक तत्व बता रही हूँ आपको, एक है आर्थिक नीति से संबंधित और दूसरा शासन से संबंधित। वैसे पांच जो है नीति निर्देशक तत्व हैं, आप कोई और तीन उन हैं उनमें से भी लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18, 1977 के चुनावों में विपक्ष का क्या नारा था? तो फ्रेंड्स इसके कई नारे थे, तो इसमें मैं ज़रा श्योर नहीं हूँ, इसलिए मैं इसका आंसर आपको नहीं बता रही। इस बुक को बुक से भी कंफर्म कर लेना आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला कौन थे? तो फ्रेंड्स शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जो थे यह जम्मू कश्मीर के तीन बार मुख्यमंत्री रहे। सबसे पहले तो ये क्या है, प्रधानमंत्री बने थे जम्मू कश्मीर के, और उसके बाद ये तीन बार मुख्यमंत्री रहे थे और यह एक राजनीतिज्ञ थे फेमस, और इन्हें शेर ए कश्मीर के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? शेर ए कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2002 में गुजरात के दंगों का क्या कारण था? तो 2002 के जो दंगे थे उसका कारण था कि 27 फरवरी 2002 को गुजरात के गोधरा शहर में आ, कार सेवकों से भरी जो ट्रेन थी उसमें मुस्लिम समुदाय ने आग लगा दी थी, जिससे लगभग 90 यात्री मारे गए थे और इसमें अधिकांश जो थे हिंदू समुदाय से थे। और इसके बाद क्या हुआ फ्रेंड्स, 28 फरवरी को गुजरात में दंगा भड़क गए। क्यों भड़के? क्योंकि 27 फरवरी 2002 को जब गोधरा ट्रेन में आग लगा दी गई थी तो इसीलिए गोधरा शहर की जो ट्रेन थी उसमें आग लगा दी गई थी, इसीलिए 28 फरवरी को गुजरात में दंगे भड़क गए थे, जिसमें लगभग 1200 से अधिक लोग मारे गए थे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आज हमने ये अति लघु जो है ये मतलब जो है हमने किए हैं सॉल्व। अब इसके बाद लघु आ जाते हैं, लघु हम सॉल्व नहीं किए करेंगे, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इन क्वेश्चंस को जो स्टूडेंट्स 12th में आए हैं वो तैयार कर लीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। और इसके बाद जो है लघु उत्तरीय प्रश्न वन है, फिर लघु उत्तरीय प्रश्न टू है। इसके बाद क्या दिया हुआ है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न ये दे दिए हैं इसमें। इसमें क्या है, इकतीस और बत्तीस नंबर पर अथवा करके दो दो दे रखे हैं, ये दोनों में से कोई एक करना है, यानी दो हमें लॉन्ग क्वेश्चन ये करने हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमने क्या है आज ये जो है आ, सिविक्स का यानी नागरिक शास्त्र का जो हमने 2023 का पेपर है इसको सॉल्व किया। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।